नमस्कार, जोहार, मैं हूं विश्राम, आप देख रहे हैं Ubharta Jharkhand. दोस्तों, आज 9 जनवरी 2021 है और 9 जनवरी, हर एक 9 जनवरी को आप सब शायद पता है कि 9 जनवरी को क्या होता है हमारे खूंटी जिला, जहां आप सबको पता है कि 9 जनवरी को डोम्बारी पहाड़ पर, यानी कि डोम्बारी पहाड़ यानी कि डोम्बारी बुरु, डोम्बारी बुरु, डोम्बारी बुरु में क्या होता है आप सबको पता है। 9 जनवरी हर साल, हर साल से जब 1990 ईस्वी से लगभग ये प्रोग्राम, ये परंपरा चलती आ रही है। और आप सब इस जगह के बारे में, आप सब इस सभ्यता के बारे में, इस लोक दर्शन स्थल के बारे में वाकई आप सब मेरे से बेहतर आप सब जानते हैं। जैसा कि आप सबको पता है, जब हमारा झारखंड, हमारा इंडिया जब आज़ाद हुआ था, आज़ाद होने के क्रांतिकारी जिसे आप बिरसा मुंडा के नाम से जानते हैं, मैं उस बिरसा मुंडा की बात कर रहा हूं जहां आदिवासी के हित के लिए, आदिवासी जगह जमीन, उसकी अस्तित्व, उसकी सभ्यता को बचाए रखने के लिए अपना अलग, अपना अलग आंदोलन चलाया था, जिसे आप मुंडा विद्रोह के नाम से जानते हैं। आज मैं उस मुंडा विद्रोह बिरसा मुंडा की जिस जन संघर्ष में, जिस जन सम्मेलन में, जिस जगह से शहीद हो गया है, आज मैं आपको इस वीडियो में मैं उसी के बारे में बताऊंगा। और आज जो 9 जनवरी 2021 है, 9 जनवरी 2021 से पहले भी हमारे आदिवासी जनजाति द्वारा, आदिवासी पूर्वज द्वारा इस परंपरा को इस प्रकार रखने के लिए हमारे बुद्धिजीवी लोगों ने इसको पारंपरिक तरीके से बरकरार रखा है 9 जनवरी डोम्बारी पहाड़ पर। इससे लेकर के आप सब वाकिफ है कि डोम्बारी पहाड़ पर आदिवासी मुंडा जनजातियों द्वारा एक के अंग्रेज सिपाहियों के विरोध में एक जन सभा बैठक बुलाई थी डोम्बारी पहाड़ पर। और इससे लेकर के आज 9 जनवरी को हर साल, हर साल पारंपरिक तरीके से वहाँ पे एक पूजा अर्चना होती है उस डोम्बारी पहाड़ पर। उस पूर्वजों को जो शहीद हो गए हैं, उस पूर्वजों की याद में उस जगह पे एक पारंपरिक तरीके से मिलान होती है, एक पारंपरिक तरीके से सम्मेलन होती है, जिस जगह पे डोम्बारी पहाड़ कहा जाता है, डोम्बारी बुरु कहा जाता है। और उस डोम्बारी पहाड़ पे आदिवासी जनजाति द्वारा अंग्रेज को खदेड़ने का काम किया था उस डोम्बारी पहाड़ पर। आप सबको पता है, जब विक्टोरिया रानी जब अंग्रेज सिपाहियों का जब लेडिंग कर रही थी, लेडिंग लेडी कहा जाता है, उस समय की ये घटना आप सबको पता है। और उस समय की घटना जब बिरसा मुंडा को पकड़ने के लिए, जब बिरसा मुंडा को गिरफ्तार करने के लिए जब डोंबारी पहाड़ पर जब इकट्ठा हुआ था, ऐसे स्थिति में अंग्रेज द्वारा उस लोगों पर आक्रमण किया उस डोंबारी पहाड़ पर। और डोंबारी पहाड़ खास करके आप सबको पता है, अगर आपने नहीं देखा है तो मैं आपको इसी Ubharta Jharkhand पे ऑलरेडी आप सबको मिलेगा हमारा डोंबारी पहाड़ को किस तरह से मैंने अपनी इसी Ubharta Jharkhand चैनल पे ब्लॉग मैंने ऑलरेडी डाल चुका हूँ। अगर आपने नहीं देखा है तो वो वीडियो देख लीजिए कि किस जगह डोंबारी पहाड़ कहा जाता है और उस जगह पे आखिर आदिवासी जनजाति अपना जनसभा क्यों बुलाई थी, इसके बारे में भी मैंने अपनी इसी Ubharta Jharkhand पे मैंने ऑलरेडी दे चुका हूँ। तो आप सबको पता है जब हमारा झारखंड जब अंग्रेज़ के हाथों पे जब ज़मीन को जब छीना जा रहा था, ज़मींदारों के खिलाफ जब लिया जा रहा था, ऐसे कई तरह की शोषण जब हमारे झारखंड देश में जब हो रही थी, ऐसे स्थिति में बिरसा मुंडा, बिरसा मुंडा का नाम आता है। आज हमारे झारखंड ही नहीं पूरे इंडिया में बिरसा मुंडा का एक आदिवासी जनजाति जननायक के नाम से पहचाना जाता है। उस जननायक बिरसा मुंडा ने उस डोंबारी पहाड़ पर एक जनसभा आंदोलन का बैठक बुलाई थी और उसकी अध्यक्षता में ये बैठक बुलाई थी कि हम अंग्रेज़ों को किस तरह से अपनी ज़मीन को लेने से हम बचा सकें। और जैसा कि आप सबको पता है, अंग्रेज वाकई उस समय के शासक विक्टोरिया, जिसे आप आज की तारीख में लेडिंग लेडी कहा जाता है, उस लेडीज़ के शासक में, उसकी प्रतिनिधित्व में उस डोंबारी पहाड़ पर आदिवासी बच्चे से लेकर बूढ़े माँ बाप तक की उसकी जाने, उसकी आज्ञा, उसकी कहने पर चलाई गई है बंदूक तोपों से। आप सब ये जानकर के पैर तले ज़मीन खिसक सकती है कि डोंबारी पहाड़ एक आदिवासी की खूनी से सिंची गई है, आदिवासियों की खूनी से सिंची गई है। इसके बारे में आपको बताने का ज़रूरत नहीं है, ये सब आप वाकिफ़ हैं। जब आदिवासी जननायक जब बिरसा मुंडा की अध्यक्षता में जब डोंबारी पहाड़ पर एक बैठक बुलाई थी, ऐसे स्थिति में अंग्रेज शासक द्वारा, अंग्रेज सिपाही द्वारा उस पर गोली बरसाई गई और गोली बरसाई गई उस पर कई कई आदिवासी जनजाति, बेकसूर आदिवासी जनजाति, बेकसूर लोग उस पर मारा गया। और आप सब उसकी इतिहास को पता है, जब एक छोटा सा बच्चा, दो साल का बच्चा जब अपनी मृत माँ की मृत पर जब लपक के लिपक के बैठ रहा था, ऐसे स्थिति में विक्टोरिया ने उस बालक पर नज़र डाला और इससे देख कर के विक्टोरिया को तरस आया और अपना आंदोलन जो गोलियां तोपों चलाई रही थी उसको रोकने का आदेश दिया। ये सब आपको पता है। और इससे भी लेकर के हमारा झारखंड सच में, हमारा झारखंड सच में वीर शहीदों का झारखंड है। और इससे लेकर के आज से ही नहीं, पूर्वज से ही हमारा झारखंड को एक नई तरीके के लिए, आदिवासी की परंपरा के लिए, अपनी पूर्वज की अस्तित्व को बचाने के लिए सच में हमारा झारखंड संघर्ष करते आया है। जब आज़ाद से पहले, आज़ाद की बाद भी अगर आप देखोगे तो आज की तारीख में हमारा झारखंड आज़ाद होने के बाद सत्तर साल तिहत्तर साल होने जा रहा है, लेकिन आप डोंबारी पहाड़ जिसे आज आज़ाद से जो भी हमारे झारखंड की आज़ाद का एक प्रतिभा के रूप में उभरा है, बिरसा मुंडा का जन्मभूमि धरती कहा जाता है डोंबारी पहाड़। आज भी डोंबारी पहाड़ जस का तस है, उसमें किसी तरह का कोई बदलाव नहीं है। बस आप सब अगर आपने देखा है तो अच्छी बात है। जहां हमारा झारखंड उलीहातू या फिर खूंटी जिला या फिर डोंबारी पहाड़ बिरसा मुंडा की धरती कहा जाता है, आज भी आज भी सत्तर साल तिहत्तर साल होने जा रहा है हमारे झारखंड में, जहां विकास की बात होती है हमारा झारखंड की विधानसभा से, लेकिन आज तक विकास की उस किताबों में सिर्फ लिखी गई है। लेकिन आज वाकई में अगर आप धरातल में उतरोगे, आज भी हमारा झारखंड हमारे पूर्वजों की जो सपना आज तक साकार नहीं हुआ है। लेकिन आज इस सपना को साकार करने के लिए दुनिया भर की राजनीतिक पार्टी आज अपनी वोट बैंक बैलेंस के चक्कर में एक दूसरे को बलगराने का काम करती है। तो सच तो यही है। लेकिन आज हमारे पूर्वजों ने जिस सपना को देखा है, हमारे झारखंड को जिस नज़र से देखा है, आज भी उसकी आत्मा आज भी शायद आज भी भटक रही होगी कि मैं इन पागलों के लिए मैं अपना जान दे दिया हूँ। आज भी जब डोंबारी पहाड़ जब देखोगे, आज भी किसी तरह का कोई सेवा सुविधा नहीं है। अगर आप सब डोंबारी पहाड़ देखे हैं, आज भी उसकी पटक पर एक ऐसी दीवार खड़ी कर दी जा रही है, लेकिन आज भी वो अधूरी है। आखिर क्यों? ऐसा ही कई सारे उलीहातू की अगर आप देखोगे, आज भी वो अधूरी का अधूरी है। जिस प्रोजेक्ट जो बन रही है उस प्रोजेक्ट आज भी अधूरी है। लेकिन बात होती है विधानसभा पे विकास की। जब विकास की बात होती है, कोई भी राजनीतिक पार्टी आदिवासी को लेकर के ही राजनीति करती है। इसीलिए आज हम अगर 2021 में सरना धर्म कोड अगर मिल जाएगी तो राजनीतिक पार्टी आदिवासियों पर राजनीति करना बंद हो जाएगी। और इसीलिए केंद्र सरकार इस पर इस बात को लेकर के गला में ही अटक करके रखी है।
तो ये जानकारी आपको कैसा लगा हमारा Ubharta Jharkhand में, ऐसा ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ फिर आऊँगा। तब तक के लिए बने रहिएगा हमारा Ubharta Jharkhand को। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगर आपने हमारे इंस्टाग्राम, ट्विटर, फेसबुक पेज पर भी आप फॉलो कर सकते हैं। अगर आपने हमारा विश्राम कंडीर ब्लॉग चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको भी सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और दोस्तों को भी शेयर कीजिए। तो बने रहिएगा हमारा Ubharta Jharkhand के साथ। जोहार झारखंड।